हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT ke bazar पर। दोस्तों, bhel share पर बात करने वाले हैं इस वीडियो में। लास्ट काफ़ी सारे दिन हो गए हैं, स्टॉक लगातार गिरावट कर रहा है, निवेशक काफ़ी ज़्यादा हैरान परेशान होते हुए देखने को मिल रहे हैं। क्या बेचना चाहिए या फिर खरीदारी करनी चाहिए, क्या ये मौका है या फिर धोखा है, और क्या होंगे 22 फरवरी के निकल के टारगेट। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करके जरूर जाएगा। दोस्तों चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स अगर अपन आरएसआई देखें तो 29 के लेवल्स पर आरएसआई आ गया है। आरएसआई अगर 29 के लेवल्स पर आता है that means कि अभी स्टॉक ओवरसोल्ड जोन में ट्रेड कर रहा है। ये दोस्तों डेली बेसिस का आरएसआई है और डेफिनेटली आरएसआई इंडिकेट कर रहा है कि स्टॉक यहाँ से आपको एक अच्छा खासा पुल बैक दिखा सकता है इंट्राडे टाइम फ्रेम पर। 29 का आरएसआई that means stock अभी काफ़ी ज़्यादा ओवरसोल्ड जोन पर ट्रेड कर रहा है। अगर अपन मंथली बेसिस पर भी देखें तो मंथली बेसिस पर भी 36 के जोन पर आरएसआई है। तो दोनों आरएसआई यही इंडिकेट कर रहे हैं कि स्टॉक अभी आपको ओवरसोल्ड जोन में ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है और जब भी इन जोन्स पर स्टॉक आते हैं तो आपको पुल बैक ज़रूर देखने को मिलते हैं। तो जो इंट्राडे ट्रेडर्स हैं, जो शॉर्ट टर्म प्रॉफिट लेते हैं, उनको मेरी यही सलाह है कि अभी वेट करें, थोड़ा और गिरे शेयर। जब दोस्तों 25 के नीचे आरएसआई आ जाए तो ज़रूर एंट्री का एक मौका आपको स्टॉक में मिल सकता है। वहीं अगर अपन बात करें स्टॉक की मार्केट की आज, तो आज निफ्टी में हायर लेवल से 75 पॉइंट्स की आपको गिरावट होती हुई देखने को मिली है। लगातार I think so 3 से 4 सेशंस हो गए मार्केट में आपको गिरावट होती हुई देखने को मिल रही है। वहीं अगर अपन बात करें आज की क्लोजिंग की मार्केट की, तो निफ्टी 18 पॉइंट नीचे क्लोजिंग देता हुआ देखने को मिला है एंड बैंक निफ्टी 28 पॉइंट्स नीचे। लेकिन सबसे ज़्यादा जो गिरावट है वो है मिड कैप इंडेक्स में, लगभग 0.36% ये इंडेक्स आपको गिरता हुआ देखने को मिला है। और मैं आपको एक बार फिर कह दूंगा, जब तक मिड कैप में तेज़ी नहीं होगी तब तक bhel का शेयर नहीं मूव करेगा। अगर मान लीजिए कल मार्केट में अच्छी तेज़ी होती है, मिड कैप 1 से 1.5% ऊपर जाता है, तो ज़रूर दोस्तों चांसेस आर वेरी हाई कि स्टॉक आपको 6-7% की तेज़ी करके दिखा दे। तो सारा का सारा जो खेल है स्टॉक का वो मिड कैप इंडेक्स पर टिका हुआ है। वहीं अगर अपन बात करें आज की वॉल्यूम की, तो 10 मिलियन की वॉल्यूम आज इस स्टॉक में आती हुई देखने को मिली है। वॉल्यूम में एक सिग्निफिकेंट डिक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। वॉल्यूम लगातार दोस्तों आपको गिरती हुई देखने को मिल रही है। ये एक नेगेटिव सिग्नल है स्टॉक के लिए। वहीं अगर अपन बात करें आज के दिन एफएनओ का डेटा बताता है, एफएनओ का डेटा बताता है कि स्टॉक में आज के दिन आपको शॉर्ट बिल्डअप होता हुआ देखने को मिला है। जी हाँ, शॉर्ट बिल्डअप हुआ है तो हो सकता है कि आने वाले दिनों में एक शॉर्ट कवरिंग का मूव स्टॉक में बनता हुआ देखने को मिल जाए। ब्लॉक डील्स की अगर बात करें तो 2 ब्लॉक डील्स आज दोस्तों स्टॉक के अंदर होती हुई देखने को मिली है और करंटली 22% के करेक्शन पर आपको bhel का शेयर मिलता हुआ देखने को मिल रहा है। वहीं खबरों की अगर बात करें तो गिरावट कब से बन रही है? जब से दोस्तों रिपोर्ट्स आई है स्टॉक के ऊपर, जब से दोस्तों ब्रोकरेज, ब्रोकरेजेस हाउसेस का डाउनग्रेड्स आए हैं स्टॉक के अंदर, तब से दोस्तों स्टॉक में गिरावट हो रही है। जिस दिन ब्रोकरेज डाउनग्रेड आया उस दिन 6% गिरा, फिर गिरते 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 करंटली इस लेवल पर स्टॉक आपको ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। आज के इंट्राडे के हाई की अगर बात करें तो 7245 का आज का इंट्राडे हाई था एंड सत्तर रुपये तीस पैसे का इंट्राडे का लो था। तो इंट्राडे का लो काफ़ी सिग्निफिकेंट है। अगर दोस्तों कल मान लीजिए सत्तर रुपये तीस पैसे के नीचे शेयर फिसलता है तो गिरावट डेफिनेटली बन सकती है, बट आई थिंक सो अब आने वाले एक से दो सेशंस के अंदर अंदर definitely chances are very high कि स्टॉक आपको एक छोटा मोटा पुल बैक जरूर दिखा दे। वहीं अगर अपन बात करें डिलीवरी एंड वॉल्यूम एनालिसिस की, तो आप देख सकते हैं एक करोड़ की वॉल्यूम आज के दिन स्टॉक के अंदर आती हुई देखने को मिली है एंड कल दो करोड़ की आई थी। ऑलमोस्ट दोस्तों फिफ्टी परसेंट डिक्रीमेंट आपको वॉल्यूम में देखने को मिल रहा है, तो ये काफ़ी ज़्यादा डाउन ग्रेड स्टॉक के अंदर आता हुआ देखने को मिल रहा है। और पहले जो पच्चीस परसेंट का एवरेज डिलीवरी परसेंटेज था स्टॉक का, वो घटकर लगभग उन्नीस परसेंट हो गया है। तो ये दोनों काफ़ी नेगेटिव बात है स्टॉक के लिए। वहीं अगर अपन रेजिस्टेंस की बात करें तो मेजरली दोस्तों सेवेंटी टू रुपीज़ सिक्सटी पैसे and seventy three rupees fifty five पैसे। मैं तो यही कहूँगा दोस्तों ये दोनों रेजिस्टेंस छोड़िए, सेवेंटी फाइव के लेवल के ऊपर अगर शेयर टिक जाएगा तो डेफिनेटली आपको तेज़ी होके हो सकती है स्टॉक के अंदर और लगभग एट्टी तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। क्योंकि अब की बार अगर जो दोस्तों इसने स्टॉक ने रिवर्सल दिया, सेवेंटी फाइव का लेवल का ब्रेकआउट दिया, तो ज़रूर दोस्तों आराम से इस स्टॉक के अंदर एट्टी तक के भी लेवल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो मेरी यही सलाह है दोस्तों, अगर आपके पास ये शेयर अभी है करंटली तो थोड़ा वेट करके चले, क्योंकि दोस्तों स्टॉक हमेशा ये आपको डिप्स में एक अच्छा रिवर्सल देता हुआ देखने को मिलता है। और करंट अगर अपन चार्ट भी एनालाइज करें दोस्तों, तो चलिए दोस्तों सबसे पहले चार्ट्स ओपन करता हूँ मैं। तो फ्रेंड्स अगर स्टॉक के चार्ट्स देखें यहाँ पर, तो आप क्लियरली दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये जो लेवल था इंपॉर्टेंट, ये लेवल के अभी नीचे शेयर ट्रेड कर रहा है। वो अगर अपन लेवल अच्छे से प्रिसाइजली देखें तो वो लेवल था दोस्तों लगभग सेवेंटी टू रुपीज़ फिफ्टी पैसे का। अभी उसके नीचे शेयर ट्रेड कर रहा है और नीचे में जो सपोर्ट लेवल बन रहा है वो लगभग दोस्तों सिक्सटी एट रुपीज़ का बन रहा है। तो आप देख लीजिए दोस्तों सिक्सटी एट रुपीज़ का आपका स्टॉक के अंदर फाइनल एसएल होना चाहिए। और हाइयर साइड पर जो लेवल्स आपको देखने को मिल सकते हैं वो दोस्तों लगभग सेवेंटी फोर रुपीज़ के देखने को मिल सकते हैं। एंड मेरी यही सलाह है कि दोस्तों इंट्राडे में आप सत्तर तीस का स्टॉप लॉस लेके चलें और मुझे लगता है कि एक पुल बैक आपको ज़रूर इस काउंटर में देखने को मिल सकता है। अब अगर उनकी बात करें जिन्होंने इस लेवल पर खरीद रखा है, जिन्होंने 85 के लेवल पर खरीद रखा है, जिन्होंने 70 के लेवल पर खरीद रखा है, उनको क्या करना चाहिए? तो उन लोगों को मेरी यही सलाह है दोस्तों कि आप ज़रूर इस काउंटर में एवरेज कर सकते हैं। लोअर साइड पर आप मैक्सिमम रिस्क रिस्क रखिए दोस्तों सिक्सटी सेवन सिक्सटी एट का, एंड हायर साइड पर आई थिंक सो यहाँ से पाँच से दस परसेंट तक का पुल बैक आपको आसानी से इस काउंटर में देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों that's it for video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। Thank you for watching this video.